हेलो एंड welcome back दोस्तों, I hope कि आप सभी बहुत खुश और स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज के समय में जो हम एजुकेशन कर रहे हैं या कर चुके हैं उसके साथ साथ कुछ ऐसे certificate courses या सर्टिफिकेट की ज़रूरत होती है जिसके बेसिस पर आप जॉब में सिलेक्ट हो सकें या जॉब में अप्लाई कर सकें। ऐसे कई तरीके के कोर्सेज होते हैं और वो सर्टिफिकेट होते हैं, चाहे वो ओ लेवल हो, ड्रोन सर्टिफिकेट हो, डीजीसीए का सर्टिफिकेट हो या फिर कोई skilldevelopment nsqf level के सर्टिफिकेट हो। आज के वीडियो में मैं कुछ इस तरह के सर्टिफिकेट के बारे में या कोर्सेज के बारे में बात करने वाला हूं, उसके सोर्सेज के बारे में आपको बताने वाला हूं और साथ में एलिजिबिलिटी के बारे में बताने वाला हूं, जहां से आप चाहो तो O level, NSQF, skill development, drone pilot जैसे सर्टिफिकेट या लाइसेंस को अचीव या प्राप्त कर सकते हो। किस तरह से कर सकते हो, क्या एलिजिबिलिटी होती है, उसके लिए हमें स्क्रीन पर जाना होगा। तो आइए सीखना शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, पहला है ओ लेवल का सर्टिफिकेट, जिसके बारे में मेंशन भी है इंटरनेट पर कि o level certificate अगर आपको मिल जाता है तो ऐसे में आप स्टेट गवर्नमेंट की कोई जॉब होती है उनमें पर्टिकुलरली अप्लाई कर सकते हो। तो o level certificate वह होता है जो कि बेसिक लेवल पर आपको मिल सकता है, चाहे वो आप स्कूल कैंडिडेट हो, आईटीआई हो, पॉलिटेक्निक हो, यहां पर मेंशन है, वह कैंडिडेट अचीव कर सकते हैं, उनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यह होता है। अब ओ लेवल के सर्टिफिकेट या तो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर से रिलेटेड हो सकते हैं, डाटा प्रिपरेशन से रिलेटेड हो सकते हैं, डाटा कलेक्शन से रिलेटेड हो सकते हैं। तो ये तो एक जानकारी वाली वेबसाइट थी, इसका धन्यवाद। अब हम देखते हैं कि ओ लेवल के सर्टिफिकेट आप अचीव कर सकते हो कई सारी वेबसाइट से, गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज वेबसाइट से, बट आज मैं अभी आपको एक ही बता रहा हूं जो कि NIELIT है, जैसे कि national institute of electronics and information technology, जो कि इस मिनिस्ट्री के अंडर वर्क करती है। जैसे हम वर्चुअल एकेडमी पर इसके जाएं और नीचे की तरफ स्क्रॉल करें तो आपको काफी सारे कोर्सेज मिल जाएंगे जो कि वैसे एडवांस कोर्सेज के ऊपर होंगे, बट यहां पर आपको ओ लेवल के certificate courses भी दिखाई दे रहे हैं। मैं अब आपको यहां पर यह बता देता हूं कि इसके अलावा भी NIELIT की मेन वेबसाइट है जिसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप कोर्सेज कीजिए, उसकी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। और इसके अलावा आप इस वर्चुअल एकेडमी पर देखेंगे तो पेड के साथ साथ कुछ इंट्रोडक्टरी फ्री कोर्सेज भी मिल रहे हैं और कुछ पेड भी मिल रहे हैं आपको, चाहे वो एआई हो, आईओटी हो, आप कर सकते हो यहां से कोर्सेज। कैसे पता चलेगा कौन कर सकता है, तो आप क्लिक here to detail पर जब क्लिक करते हैं तो वहां पर आपको पर्टिकुलरली सारी की सारी इंफॉर्मेशन मिल जाती है दोस्तों। जैसे यह वाला कोर्स जो मैंने ओपन किया, वहां पर मेंशन है कि इसमें टेंथ या फिर जो टेंथ कर रहे हैं वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। किस तरह से इसी इस तरह के कोर्सेज में अप्लाई करना है तो अप्लाई का लिंक भी होता है, आप जस्ट अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो एक विंडो ओपन हो जाएगी जिसको भरने के बाद आपको बाकी की डिटेल ईमेल या मोबाइल नंबर पर मिल जाती है। फ्री कोर्सेज पर आप सी डिटेल पर क्लिक करेंगे तो फिर आपको वह कोर्सेज मिल जाएंगे। यहां तो कोर्स की फीस भी नहीं है और साथ में कोई एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी नहीं है, सभी कर सकते हैं। तो NIELIT की वेबसाइट से आप कर सकते हो।
अब सेकेंड बात करें drone pilot की, तो drone pilot बनने के लिए या फिर drone pilot की जॉब जो गवर्नमेंट भी निकाल रही है उसमें अप्लाई करने के लिए जरूरी हो जाता है लाइसेंस या फिर ड्रोन से रिलेटेड आपको पूरी ट्रेनिंग और सर्टिफिकेट भी, जो कि 10 वर्षों के लिए वैध होती है, ऐसा लिखा है। तो आपको हर कहीं से नहीं लेना है drone pilot, आपको डीजीसीए का डीजी स्काई जो वेबसाइट होती है वहीं से आपको लेना है। और इसके जब आप ट्रेनिंग टैब पर जाएंगे, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आपको ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट की लिस्ट मिल जाती है जो अब 127 हो चुकी है। आज से कई साल पहले जब मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाना शुरू किया था तब ये कुछ 10 या 15 थे, आज 100 से ज्यादा है ऑल ओवर इंडिया में। एक आपको जिसको भी देखना है आप उसका लिंक कॉपी कीजिए या एड्रेस कॉपी कीजिए। जैसे मैं एक दिखा दे रहा हूं आपको, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान एकेडमी है। यहां पर आप जाएंगे तो आपको मिल जाएगा कि भाई हम सर्टिफिकेट ट्रेनिंग कराते हैं, डीजीसीए अप्रूव्ड यहां पर लिखा हुआ है और मिनिमम टेंथ पास होना चाहिए। क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो यहां पर मेंशन है दोस्तों, और कब कब बैच होती है उसके बारे में भी यहां पर इंफॉर्मेशन, ब्रोशर कितने दिन की होगी और साथ में कॉन्टेक्ट डिटेल वगैरह भी दी हुई है। तो आप डिजी स्काई की वेबसाइट से पता कर सकते हो drone pilot कैसे करना है। nsqf लेवल के अगर आपको सर्टिफिकेट देखना है या skilldevelopment देखना है जो आईटीआई या टेंथ लेवल पे होते हैं जिसके बाद आप जॉब में अप्लाई कर सकें, तो मैं अभी एक इंस्टीट्यूट बता रहा हूं, आगे के वीडियोस में और बताऊंगा, वो है Tata स्ट्राइव। Tata स्ट्राइव एक तरीके की गवर्नमेंट और प्राइवेट सीएसआईआर के साथ में एक स्कीम है जिसके थ्रू आपको skilldevelopment के कोर्सेज के सर्टिफिकेट मिलते हैं। और Tata स्ट्राइव 22 केंद्रों में 17 छोटे-छोटे केंद्र भी हैं इसके, जहां पर यह संचालित हैं और जहां से युवा या फिर जॉब सीकर अपने लिए स्किल गेन कर सकते हैं। Automotive, digital course, e learning, entrepreneurship, hospitality, service oriented में जहां पर भी आपको ट्रेनिंग करना है आप जस्ट इस पर क्लिक कीजिएगा। मान लीजिए आपको ऑटो सेल्स कंसल्टेंट बनना है तो वहां पर लिखा है ग्रेजुएट, ट्वेल्थ पास या फिर आईटीआई डिप्लोमा अप्लाई कर सकते हैं। कहां कहां पर कोर्सेज होंगे तो आप फाइंड सेंटर पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपको उसकी इंफॉर्मेशन मिल सकती है दोस्तों, यहां पर जैसे दिखाई दे रहा है। तो इसके बारे में मैंने डेडिकेटेड वीडियो भी बनाया हुआ है। तो यह तीन ही आज मैं बता रहा हूं, ये वाली हम स्कीम पूरी तरह से चालू रखेंगे जिससे कि आप पता कर सकें कि job ready courses certificate कहां से मिल सकते हैं। तो दोस्तों I hope कि आपको इंफॉर्मेशन पसंद आई होगी। ये जॉब ओरिएंटेड कोर्सेज हैं जो कि आपको जॉब में अप्लाई होते हैं। इसी तरीके की सीरीज में कुछ ना कुछ वीडियोस में आपको बताता रहूंगा। इनकी जो आज मैंने बताया उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो आज का वीडियो यहीं तक रखते हैं, लंबा भी हो जाएगा, आपको तैयारी भी करना है कोर्सेज सर्टिफिकेट की। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। All the best, bye bye, take care दोस्तों। WhatsApp टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसे भी प्लीज फॉलो कर लीजिए। बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।